प्रफित यूसफ की सीरीज के एपिसोज नमबर फॉर्टी पार्ट टू जी हां पार्ट पर्ण में हमने देखा कि किस तरीके से जिस तरह से प्रॉफित यूसफ ने कहा बलकुल उस तरीके से situations होती चली जा रही है मिसर में कैदी जो हैं जो उनके साथ रहते थे वो सारे अब क्योंकि गाओं वाले बनके वो उने support कर रहे हैं खेती कर रहे हैं गंदम की सब लुग मिलके और बारिश भी होने लगी है मिसर में तो जैसे उन्होंने कहा था कि फसल अच्छी होगी वो सब क साबित होता चला जा रहा है एक पहलू वो आया जहां पर बानु अदास दिखी क्योंकि प्रॉफित इजार सिफ जो है वो सेर पे निकल गये हैं बाकी गाओं और मिसर के बाकी इलागों के हालात का जाइजा लेने के लिए वहीं मिसर से दूर जाना प्रॉफित यूसफ का बानु को कहीं न कहीं कबूल नहीं हैं तो वो थोड़ा सा साइड पार्ट दिखा उन्हें भी और मुझे लगता है कि कहीं बानु भी अपने खुदा से याने आमोन से अपनी परिस्ती हटा के खुदा पे न लेके आ जाएं प्रॉफित यूसफ के खुदा पे न भी पे तो लेट सी क्या होता हैं इंट्रेस्टिंग जो भी है क्योंकि फर्मारव भी कुछ इंट्रेस्टिंग जरूर बोलने वाले हैं आईए देखते फर्मारव का जो र्याक्शन है वो मुझसे बड़ाश नहीं हो रहा कि क्या करेंगे लेट स्टार्ट युज आईए कर जो फर्मा ने सी नहीं होते झालमिजिंग भी का संटार्ट opposite आईएफ को कि युज के बागए तो छिए साल। टक ने में द Pode- Both- अ होती पजानने देन तो फिर हमारे खुदा हमें कुछ क्यों नहीं बताते क्यों वो कभी कोई पेशिंट गोई नहीं करते पजल कटने मी लगी अच्छी पैदावार ओने वाली है पजल गर रहीं कि क्यों चर्व माु पेशियो परको सुछ यहिए सब माँचे क्योन stands आ्ल míょकया यहिए करकोस सिंगे क्यों बता है कि कि अलfred CARE रहीं कोई क्यों वेख़ चक्यों हृन. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वोगदान में नाइफ अच्छा स्टोरेज वोने वाला है दूरूद हो खुदायान माबद के कादम पर तुम पर भी खुदाओं का दूरूद हो तुम भी अपनी गंदम जबा करवाने जा रहे हो जी, खहत के जमाने के लिए जखीरा जो करना है तुम है ये कैसे पता चला के पहत के जमाने में हुकुमत ए उजार सी तुम है ये गंदम वापस भी देगी पाता नहीं, क्या है तो यही रहे है तो अगर ये गंदम अपने घर मेपूस कर गो तो तुम्हारा क्या खियाल है ये स्यादा बहतरद नहीं यॉजार सी एक रखा इंसान मुझे उसमार मुकमल भरोसा है ये इनसान मुश्किल घड़ी में ही पहँचाना है यह लोग अब भी नहीं सुदुरे यार विल्कुल बदर जाएगा देख लेना सब्सक्राइब सुनके चल जाओ आगे करना तो है कि जो आप इस अपने बोले इसमें करिए नहीं हुआ है तो हम आप दिए आरनना सुनके चल के इस नहीं है यह दो आब मोझे पाख के खेतों कहते बागा भाक भी विल्क दूंद विल्क पाविए का जाइजा लेकर आए मैं यहाँ हूँ बिन बुनाय महमान को शामिल नहीं करेंगे वो शामदीद हमें खुशी होगी खुदावन के दरूद हो आपकर सिपास गुजार हूँ इस साल तो फसल खूब हुई होगी इतनी के मैंने अपनी पूरी उमर में नहीं देखी होगी अताके मेरे बुजर्गों ने भी इतनी फसल नहीं देखी होगी इतनी जादा है जो भी मेहनत और कोशिश करता है उसे उसका फल जरूर मिलता है फसल काटते जा रहा हैं पर खत्म होने को नहीं आ रही ये तो हर काश्टकार के खायश होती है कि उसकी फसल जादा से जादा हो कहते हैं कि आजीजे में सिर्फ दूआ करता है और उसका खुदा जमीनों को बारावर करता है मुझे भी यकिन है कि ये सब युजार सीफ के खुदा ही के लुटफ और इनायात है हुआ है कि अब बेटा तुम बताओ काम में बाबा का हाथ बटाते हो जिन खूष से बाबा गंदों अलग करते हैं उन्हें मैं और मेरि बेहन जमा करके लाते आफ्रीन भरीन बेटा रहें दावरा तुम होगे तो मैं अपने बाबा का हाथ बटाना भी चाहिए आपने तो कुछ भी निख रहा है बस यही काफी है सिर्फास गुजार हूँ खुदावंद आपकी हिफाज़त परमाए खुदावंद आपको सलामत रखे कौन था नाम तो हमने पूछा ही नहीं अपना तारुप तो कराया नहीं कहां की रहने वाले हैं युजार सीफ हूँ आपका खादम हरकत करें मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा है यानि ये जनाब युजार सीफ थे हाँ युजार सीफ अजीजे मेसर हमारे महमान बने हमारे सब खानक आया खुदाओं की वजदत में रहें युजार सीफ कितना हथीन चहरा था ना कितना इन अब्सक्राश्चर कर देघरा नहीं कि अब्सक्राश्ट्चर बनावा इन्परसुक्चर रहा है लिट्रल्ल ढबर्दस्त केती है इस पूरे खिते में फसल की कटाई का अमल मुकमल हो चुका है बस वहा का हिस्सा बाती रह गया है और इस तरफ का आज मुकमल हो जाएगा एक खुशा भी नहीं बचना चाहिए सारी फसल काट लीजिए खुदावन्द आपकी मदद फर्माए फरकत करें सारी नहीं बचना चाहिए कि इतने हैं पांच हजार एक बात बता है आप अपनी जमीनों पर काम करते हैं या फर्मारवा की जमीनों पर फर्मारवा की जमीनों पर अब तक गंद्व की तहवील के हवाले से लोगों का क्या रद्दे मर रहा है ज्यादा तसलिफ बख्ष नहीं है काहिनान माबद लोगों को वर्गला कर गंद्व के जखेर साजी और महसुलात की जमावरी में मुश्किलात पैदा कर रहे हैं तमाम लोगों को यहां बुलाइए मैं उन से बात करना चाहता हूँ सुनिए हजराद जरा सुनिए जनाब यूदार सीफ आप से बात करना चाहते है अपना तमाम काम छोड़ दीजे और थोड़ी देर के लिए यहां आजाएए नस्दी का आजाएए मुझे बताया गया है के काहिनान माबद लोगों को उनकी गंदुम हुकुमती गुदामों में जमा करवाने से मना कर रहे है ठीक है मेरे खैल में कोई हर्ज नहीं हर शक्स अपनी गंदुम का खुद माली को मुख्तार है और उसे अपने पास महफूज रखने का हक रखता है लेकिन मैं यहां एक बार फिर यह वाज़ करता चलूँ के हम कहत के जमाने में सिर्फ उसे गंदुम देंगे के जिस से गंदुम वसूल की होगी और हकुमते में सिर्फ उसे गंदुम देने की पाबंद होगी के जिस शक्स ने यहां हमारे पास अपनी गंदुम जमा कराई होगी लहाज़ अगर कोई गंदुम अपने पास ही महफूज करता है और वो गंदुम किसी भी सूरत जाया या खराब हो जाती है मेरा ये पेगाम औरों तक भी पहुंचा दिया जाए अब हम चलेंगे मेरी गंदुम यहां महफूज हो तो मैं तो ज्यादा मुतमाइन ही मुझे भी यूजर सीफ पर पूरा यकीन है करता है मुझे नहां फसे मुझे छाओगा कि अर्वेगा यहां राव लुष पहां अप्शूचंपा मुझे पुट यहां यहँ पूरा मुझत अप्राव यहां आप गंदुम को तो खुशो समेफ जखिरा करने का कहा गया है आप ये क्या कर रहे हैं गंदुम बूसे से अला कर रहा हूं जो हमेशा करता हूं पहले की बात और थी लेकिन अब हमें कहाध का सामना है बहिए मुझे तो यकीन नहीं है ये सब कुछ तो सिर्फ यूजार सीव का कहना है और अगर कहध पढ गया तो मुझे तो यकीन है कि ना पहले कॉवी पढ़ा है और ना पढ़ेगा बिलफरज अगर पढ़ ही गया तो आपके पास तो कोई जखीरा भी नहीं होगा फिर कहत का सामना कैसे करेंगे ऐसी सूरत में हम हुकुमा से गंदू खरीड लेंगे लेकिन जहां तक मेरे इल्म में है गंदू से वुसे दी जाएगी जिसने पहले से अपनी गंदू सरकारी गुड़ामों में जमा कराई होगी और कहत के जमाने के लिए पहले से जखीरा अंदूसी की होगी जब देखेंगे के कहत आने वाला है तो हम भी जखीरा कर लेंगे लेकिन अगर कहत शुरू हो गया तो जखीरा साजे मुंकिन नहीं रहेगी जफीरा तो वही होता है जो पहले से जमा किया जाए अगर आफमान बुखील हो गया तो बारिश का एक कत्रा भी नहीं वर्सेगा और ऐसे में गंदुम का एक दाना भी नहीं उग सकेगा आप तो इतने यकीन से ऐसे कह रहे हैं गोया जमीन पर आप खुदाओं के नुमाइंदा हो या फिर मुस्तक्बिल की सारी बाते पहले से जानते हो जी हाँ मैं जमीन पर खुदा का भीजा हुआ एक नुमाइंदा ही हूँ इस गहत की मिसाल रोज रहाशर किसी है फरवान ये नहमत के इन साथ सालों की तरह जब तक आप आखरत की इस खेती दुनिया में हैं जो कुछ आज बोईंगे और जखीरा करेंगे एक अलाखरत में वो आपके काम आएगा लेकिन जो भी नेकी बोने और जखीरा साथी करने से गाफिल रहा तो रोज महशर उसके पास पुई तोशा भी नहोगा गाहत के लिए पहले से जखीरा साथी करें बताएं नहीं आप कौन है यूसूफ, यूजा शीव हमें fiber, यूसले बाहने कहा भी बाहने. किते ऑलेगा तुम हो रोदामू युजारसीफ की कोई खबर लाए फिलाल तो शहरे में नहीं है गोदामू की तामीर और जिरेकाश तराजी के जाइजे और महसूलात की जमावरी का इरादा रखते हैं तरशल वो महसूलात की जमावरी और खहसे निवटने में मस्रूफ है गुजिश्टा पांच बरसों में भी सिर्फ चन बार वो भी जिनाब आखनातों की खित्मत में गुज़ारशात और मश्वरे की घर्ष से तिपस तश्रीफ लाए थे अगर इस बार आए तो मुझे खबर करोगे कोशिश करूँगा कि कासर मैं अपने दोस्तों से कहूँ कि जैसे ही जज़ार सीवाएं तो हमें बाख़बर करें कासर के मुझाफिज़ों के तनखाओं की अदाईगी है वो भी एक मुद्द सेलताव में पढ़ी है बानो वज़ूद तुमें अख्तियार हासिल है काम अन्जाम नहीं रेता अमाम खादमी ने कसर के वाजबात अदा कर दो इस कसर को पूतिफार के बाद इतने मुहाफिसों और निगेबानों की जरूरत नहीं रही लहाज़ा सब को फारिख कर दो कोफूर और सूफर को यहाँ बुलाओ लेकिन बानो खसर इस तरह गेर महफूस हो कर रहे जाएगा और चोर चको की दस्बूर्ट से नहीं बचेगा आपकी होते में मुझे कोई फिक्र नहीं मैं जानता हूँ कि एक काम बहुत मुश्किल है और मैं तनहा इस काम से वह खुबी औहदा बरा नहीं हो सकता लेकिन बानो जुलेखा के हुक्म की इताथ होगी तभी ये कसर इस सर जमीन की दूसरी बड़ी शख्सियत इज़त मिस्र जनाब उतिफास से मतालिक हुआ करता था लेकिन अब यार अब एक शिकस्त खुरदा और मफ्लुक उलहाल बेवा से मतालिक है कि जैसे ना इस कसर से कोई दिल्ज़पी रही और ना ही इस जन्दगी को बागी रखने के लिए कोई उन्म बागी दिल्ज़पी अगर मेरे दिल में युसारसीफ के मुहबत की शमा रोशना हुई होती तो मैं अब तक खुद को जन्दगी के कर्द से कपका अज़ाद कर चुकी होती अब तो ऐसा लगता है जैसे मेरी जिन्दगी में युसारसीफ के सिवा कुछ भी नहीं रहा हुई परसर के तमाम महाफ़जीन और खादमीन के वाजबात अदा करें और सिवारे रुदामून के सब को फारिख करतें अब इन सब के तनखाओं की अदाईगी मुंकिन नहीं रही जनाब खुफु भी तमाम कहिनाने माबद को फारिख कर दे उनके खराजात की फराहमी अब हमारे लिए मुंकिन नहीं माबद को तो तब ही बंद हो जाना चाहिए था कि जब एक आफिर इस कस्र का पेशकार हुआ था इतना अर्सा भी बिलावजा ही खुला रहा वाव तो दूस्तों देखा जैसे हमने इस एपिसोड में कि किस तरीके से प्रॉफित यूसफ हर छोटे-छोटे कस्बे में जाके इलाकों में जाके लोगों के साथ बात कर रहे थे मिल रहे थे और अच्छली पूरा इंप्लिमेंटेशन प्रॉसस देख रहे थे उस ग्रें स्टोरेज का और बीच में जो लोग भड़के हुए थे उन लोगों को यकीन नहीं था उनके भी साथ बात करने के बाद लोगों को कहीं न कहीं उन पर यकीन आ गया था और हर कोई जैसे हम बात करते हैं वो प्रॉफ कर रहे हैं तो उमीद कर कि आपको यह पसंद आया होगा सेरी जन वागी बहुत मज़ेदार चल रहा है I want to see कि जब वो साथ साल बुरे वक्त शुरू होते हैं तब किस तरीके से यह जो इन्होंने भविश्यवानी की है यह किस तरह किसे काम आती है और तब लोगों का यकीन मून से हट जाएगा और वो सब खुदा की परिस्ती करने लगेंगे let's see वैसे आप लोगों क्या लगता मेरी उर्दू थोड़ी बेटर हुए है या नहीं हुए है तो after watching this series let me know चली इसी के साथ इस एपिसोड को करते हैं मैं मेरते हैं आप से एगले पिसोड में तब तक किल बड़ा बद्वाइлам काई बें लुग्लियमे लुवीर लुग्लियमें कि अपाइब हैं आजिजा काईवा लुग्लियमे लुग्लियर ुवीर